नमस्कार दोस्तों, इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी का हम आज चैप्टर नंबर नाइन पढ़ने वाले हैं। ये लेसन बहुत अच्छे चल रहे हैं, आप इनको लगातार वॉच करते रहिए, इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, क्योंकि मेरा अच्छा खासा अनुभव है Geography को लेकर। यहाँ से अच्छे क्वेश्चन प्री और मेंस दोनों में काम आ सकते हैं। तो हम कॉन्सेप्ट बेस ही पढ़ने वाले हैं, लॉजिकली वे में आपको मैं पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो शुरू करते हैं। आ, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं सौर विकिरण के बारे में। तो सौर विकिरण के बारे में इस चैप्टर से प्री में अच्छे खासे क्वेश्चन आए हैं, जहाँ तक मेरा अनुभव है। यहाँ से प्री में क्वेश्चन आ सकते हैं, मेंस में थोड़े कम संभावना है, लेकिन प्री में तो मतलब यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आ सकते हैं। जैसे पृथ्वी के पृष्ठ पर प्राप्त होने वाली ऊर्जा सूर्य से आने वाली लघु तरंगें, जैसे ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, ये हमारी अर्थ है और ये सन है। तो सूर्य से पृथ्वी पर जो ऊर्जा आती है ना, वो शॉर्ट वेव के रूप में आती है, यानी लघु तरंग दैर्ध्य जिनको बोलते हैं, शॉर्ट वेव तरंगे बोलते हैं इनको, और ये पृथ्वी की ओर आती है, ठीक है। और ये लेकिन याद रखना, कभी भी याद रखना, पृथ्वी का जो वायुमंडल है ना, शॉर्ट वेव से गर्म नहीं होता है। पृथ्वी का जो वायुमंडल गर्म होता है ना, जब ये तरंगे वापस पृथ्वी से लौटती है ना, पार्थिव तरंगे जिनको बोलते हैं, जिनको दीर्घ तरंगे बोलते हैं, उनसे गर्म होता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। तो सौर विकिरण क्या है? सूर्य से आने वाली जो तरंगे हैं, लघु तरंगे हैं, पृथ्वी को प्राप्त होती है, और इनको क्या बोलते हैं? इंसोलेशन भी बोलते हैं, यानी सूर्य तप की मात्रा, यानी सूर्य से जो भी हम मात्रा पृथ्वी के वायुमंडल या पृथ्वी को प्राप्त होती है, उसे सौर विकिरण कहा जाता है। इसके अलावा इसमें बताया गया है कि पृथ्वी की जो आकृति है ना, भू आप जिया जियोइड है। जियोइड का मतलब होता है जैसे पृथ्वी बिल्कुल गोल नहीं है, पृथ्वी जो है ऐसे चपटी आकार की है, ठीक है। चपटी आकार के होने से जो सूर्य का जो प्रकाश आता है या उनकी जो किरणें हैं, सभी जगह एक समान नहीं गिरती है, बल्कि इसमें बदलाव देखा जाता है या अलग अलग अनुपात देखा जाता है। तो पृथ्वी की जो आकृति है, हाँ, इसमें बताया गया है कि भूआप जियोइड है। सूर्य की किरणें वायुमंडल के ऊपरी भाग में तिरछी पड़ती है, जिसके कारण पृथ्वी सौर ऊर्जा के बहुत कम अंश को प्राप्त कर पाती है। यानी सूर्य से जितने भी ऊर्जा प्राप्त होती है उसका बहुत कम भाग हम प्राप्त करते हैं, लेकिन वो भी हमारे लिए सफिशिएंट है या बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है, ठीक है। इसके अलावा कुछ शब्दावलियाँ हैं जिनको ध्यान में रखना चाहिए। कई बार यहाँ से फैक्चुअल क्वेश्चन आ जाते हैं, जैसे अपसौर। अपसौर क्या है? अपसौर का मतलब होता है कि सूर्य पृथ्वी से सर्वाधिक दूर होता है। चार जुलाई को ये घटना होती है। जैसे ये हमारी पृथ्वी है, तो एक समय ये होता है कि जैसे यहाँ से हम देखें तो यहाँ सपोज करना एक बार, आ, सन यहाँ पे, ठीक है। तो ये जो दूरी चार जुलाई को एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, चार जुलाई को मैक्सिमम होती है, और जब सूर्य यहाँ होता है, मैं एग्जाम्पल देके बता रहा हूँ, एग्जैक्ट सिचुएशन ये नहीं होती है, आ, जब सब सर्वाधिक नज़दीक होती है, जब सर्वाधिक दूरी कम होती है, मतलब ऐसा मानते हैं कि जब पृथ्वी और सूर्य की दूरी कम होती है उसको बोलते हैं उपसौर। तो ये सिंपल सी बात है कि अपसौर क्या है, एपेलियन क्या है, सूर्य पृथ्वी से सर्वाधिक दूर है, कब होता है? चार जुलाई को। जब दूर होगा तो आप एक थोड़ा सा लॉजिक लगा सकते हो कि सूर्य का जो प्रकाश है वो कम आएगा, ठीक है। उपसौर किसको बोलते हैं? पेरीहेलियन। पृथ्वी सूर्य से सर्वाधिक पास में होती है, तीन जनवरी को होती है, चौदह करोड़ दस सत्तर लाख किलोमीटर, यहाँ पे पंद्रह करोड़ बीस लाख किलोमीटर। तो कभी कभी ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चन आ जाते हैं, बाकी कमी संभावना होती है। यूपीएससी में जो क्वेश्चन आते हैं लॉजिकल बेस्ड आते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा यूपीएससी आपसे ये जानना चाहता है कि आपकी समझ कितनी अच्छी अच्छी है, आपकी मानसिक क्षमता कितनी अच्छी है, आप विवेक और बुद्धि का इस्तेमाल करके कैसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। उसमें मतलब ये नहीं कि बहुत ज़्यादा फैक्चुअल ये चीज़ें पूछी जाएगी, तो नॉर्मल चीज़ें पूछी जाती है, ठीक है। इसके अलावा पृथ्वी की सतह पर सूर्य ताप में भिन्नता के कारक कौन से हो सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी है कि हम ये जानते हैं कि हमारी पृथ्वी पर सूर्य ताप की बहुत बड़ी भूमिका होती है। आपने ये देखा होगा कि पृथ्वी पर जितना ही सर्कुलेशन चलता है, वायुमंडल का सर्कुलेशन होता है, पवनों का चलना होता है, स्थानीय पवन है, या जितने भी चक्रवात आते हैं, या वायु राशियाँ चलती है, जेट स्ट्रीम चलती है, इन सब का बड़ा रोल क्या होता है? ये सब, इन सब का बड़ा रोल होता है कि जो हमारी पृथ्वी होती है ना, पृथ्वी पर जो अलग अलग जगह तापमान होता है उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने का काम करती है पवन, वायुमंडलीय परिसंचरण, जितनी भी घटनाएं होती है। इसका मतलब संपूर्ण पृथ्वी पर जो ताप बजट है उसका कहीं ना कहीं रोल होता है। आ, मतलब आ, पृथ्वी की जितनी भी ये भूमिका निभाती है, अभी हमने बात की पवन वगैरह, इनका रोल होता है। आपने महासागरीय जलधारा पढ़ी होगी। महासागरीय जलधारा जैसे गर्म जलधारा अपना गर्म जल लेकर ध्रुव की हो जाती है, अपना ठंड ठंडे जल की हो जाती है, तो कहीं ना कहीं वो तापमान का वितरण को बता रहा है। मतलब सबके अलग अलग भूमिका होती है। और इसमें हम देखेंगे कि पृथ्वी की सतह पर सूर्य ताप से सूर्य ताप में भिन्नता के कारक क्या हैं, कि अलग अलग जगह पर अलग अलग सूर्य ताप की मात्रा क्यों प्राप्त होती है। जैसे ये हमारी पृथ्वी है, एग्जाम्पल है कि हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, ये पृथ्वी है। तो इसमें पहले ही बोला गया पृथ्वी का अपने घूर्णन अक्ष पर घूर्णन करना। ये तो हम जानते हैं कि जब पृथ्वी घूर्णन करती है तो पृथ्वी के एक भाग एक भाग पर सूर्य का प्रकाश पड़ता है, तो जहाँ पे सूर्य का प्रकाश पड़ता है वहाँ पे तापमान अधिक होता है, दूसरी तरफ तापमान कम होता है। तो इस स्वाभाविक बात है कि मतलब इसका फर्क पड़ता है। दूसरा है अक्षांश की स्थिति, जैसे ये जीरो डिग्री अक्षांश है, ये हम जानते हैं कि जैसे सूर्य उत्तरी गोलार्ध में है तो उत्तरी गोलार्ध में जो अक्षांश है, जैसे हम मानते हैं कि जून के महीने में कर्क रेखा पर सूर्य सीधा चमकता है, इसका मतलब जून के महीने में दक्षिण जो गोलार्ध है, जैसे यहाँ पे ध्रुवों की बात करें तो यहाँ पे ठंडी रातें होंगी, यहाँ पे तापमान कम होगा। जबकि उत्तर में क्या होगा, जैसे ध्रुव उत्तरी ध्रुव की बात करें तो यहाँ पे छः महीने के दिन होंगे, ठीक है। तो इसका प्रभाव पड़ता है कि अक्षांश किस क्षेत्र का तापमान इस बात पर निर्भर करता है कि उसकी अक्षांश की स्थिति कैसी है, देशांतर की स्थिति कैसी है। हालांकि देशांतर का उतना प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन अक्षांश का इस चीज़ का ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, ठीक है। अक्षांश देशांतर तो चलो हम जीपीएस में देखते हैं कि किसी दे किसी क्षेत्र की है उसकी लोकेशन ज्ञात करने के लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुल मिलाकर बात यह है कि यदि हमें सूर्य ताप की मात्रा को देखना हो तो अक्षांश का इसमें बड़ा रोल होता है, क्योंकि जैसे जीरो डिग्री से तीस डिग्री मतलब हम मानते हैं कि कर्क से मकर के बीच में सर्वाधिक तापमान रहता है और ध्रुव पर कम तापमान रहता है, क्योंकि यहाँ पे जैसे सन है तो सन की जो किरणें तिरछी पड़ेगी, तिरछी किरणें पड़ती है तो ज़्यादा क्षेत्र में फैलती है, इसलिए तो वहाँ पे तापमान कम प्राप्त होगा। जबकि इक्वेटर की इनकी बात करें, कर्क रेखा मकर रेखा, यहाँ पे किरणें सीधी पड़ती है, इसलिए यहाँ पे तापमान ज़्यादा होगा।
तो ये सिंपल सी बात है कि उच्च अक्षांश पर ध्रुव पर नति कोण कम होता है। नति कोण यही होता है, कोण मतलब सूर्य की जो किरणें कोण बना रही है ना, तो जैसे यहाँ पे कोण का मान ज़्यादा है, नब्बे डिग्री है, है ना, और फिर आगे घटता चला जाता है। तो सही बात है ये कि जो कोण है, नति कोण इसको नाम लिखा है, नति कोण कम होता है, किरणें तिरछी होती है, तापमान कम होगा, सिंपल सी बात है। इसके अलावा दिन की अवधि भी डिपेंड करती है कि दिन की अवधि यदि कहीं ज़्यादा आती है, ज़्यादा होती है, स्वाभाविक बात है कि सूर्य का प्रकाश वहाँ पे ज़्यादा आएगा। और वायुमंडल की पारदर्शिता, वायुमंडल की पारदर्शिता भी एक बड़ा रोल निभाती है, क्योंकि वायुमंडल आप जानते हो, जैसे ये हमारा पृथ्वी है, ये हमारी पृथ्वी है और यहाँ पे ये वायु वायुमंडल है। तो सूर्य से जो भी किरणें आती है ना, तो वायुमंडल यदि घना होता है तो इनका प्रभाव पड़ता है कि, लेकिन शुरुआती स्तर पर यह होता है कि जो आने वाली जो सूर्य किरणें शॉर्ट वेव होते हैं उनको वायुमंडल आने देता है, पारदर्शी होता है इनके लिए। लेकिन जब वापस ये किरणें लौट के जाती है ना, तो वायुमंडल इनसे कुछ टैक्स वसूल करता है। यानी पृथ्वी का जो वायुमंडल गर्म होता है या पृथ्वी जो गर्म होती है, मुख्य रूप से पृथ्वी तो चलो इनसे गर्म होती है आने वाली जो सौर विकिरण है सूर्य तप की मात्रा से, लेकिन पृथ्वी का जो वायुमंडल मुख्य रूप से गर्म होता है ना, वो ग्रीन हाउस गैसों के द्वारा जो पार्थिव विकिरण है उनके अवशोषण से होता है। आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, जैसे ये हमारा स्थल है, ठीक है, यहाँ पे कोई ऊंची पर्वतमाला है जैसे माउंट एवरेस्ट है, तो माउंट एवरेस्ट पर बर्फ़ क्यों जमती है? ये लॉजिक कभी देखा आपने? मतलब यदि ये ऊपर वाले वायु, ऊपर ही जो शॉर्ट वेव जो आ रही है, शॉर्ट वेव से यदि हमारा वायुमंडल गर्म होता तो कभी भी हिमालय पर बर्फ़ ना होती। इसका मतलब गर्म कहाँ से हो रहा है? गर्म हो रहा है कि नीचे से जो पार्थिव विकिरण है ना उनसे गर्म हो रहा है। इसका मतलब नीचे के जो वायुमंडल है उसका तापमान अधिक पाया जाएगा। जो जो हम ऊपर जाएंगे तो प्रति एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेल्सियस तापमान कम होता चला जाता है, यानी एक किलोमीटर पर लगभग 6.5 डिग्री सेल्सियस तापमान कम होता चला जाता है। अब देखो हिमालय की, आप माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? लगभग नौ किलोमीटर मानो एक बार, तो यहाँ पे लगभग माइनस चौवन किलोमीटर, माइनस चौवन डिग्री सेल्सियस तापमान कहाँ पाया जाएगा? ऊपर, सबसे ऊपर हिमालय की चोटी पर। तो माइनस पचास डिग्री एवरेज मान के चलते हैं, इसलिए बर्फ जमती है। तो इसका मतलब यही क्वेश्चन बार बार एग्जाम में रिपीटेशन हुआ है कि पृथ्वी का जो वायुमंडल है ना गर्म कैसे होता है? पार्थिव विकिरणों से गर्म होता है, यानी दीर्घ जो तरंगे हैं पृथ्वी से वापस लौटती हुई तरंगे हैं, इनको ग्रीन हाउस गैसें क्या करती है? अवशोषण करती है। और ग्रीन हाउस गैसों का जो अनुपात देखें ना, जैसे ये पृथ्वी है, यहाँ पे स्थलमंडल है, तो ग्रीन हाउस गैसों का ऐसे लेयर की बात करें तो ग्रीन हाउस गैसों का अनुपात बत्तीस किलोमीटर ऊंचाई तक मतलब ज़्यादा पाया जाएगा, ऊपर धीरे धीरे कम होती चली जाएगी। इसलिए हम देखते हैं ना, वो जो जो ऊपर जाते हैं वायुमंडल विरल होता जाता है। इसका मतलब घना वायुमंडल कहाँ पे? पृथ्वी के पास में होगा। जब घना घना या मतलब वायुमंडल पृथ्वी के पास होगा तो तापमान भी नीचे ज़्यादा होगा। इसका मतलब जो जो ऊपर चले जाते हैं तापमान कम होता चला जाएगा। यही लॉजिक है, सिंपल सी बात है। इसको पकड़ लिया तो काम बन गया। आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा देखो इसमें दी गई है कि जो लघु तरंगें होती हैं, लघु तरंग दैर्ध्य यानी शॉर्ट जो वेव होती है, सूर्य की जो विकिरण आती है पृथ्वी पर, ये वायुमंडल वायुमंडल इनके लिए वायुमंडल क्या होता है, पारदर्शी होता है। अभी हमने बात की, इनको आने देते हैं पृथ्वी पर, ठीक है। और इसके अलावा जो क्षोभमंडल होता है, क्षोभमंडल के अंदर, हाँ, क्षोभमंडल के अंदर जलवाष्प, ओजोन व अन्य किरणें अवरक्त विकिरण, इंफ्रारेड रेडिएशन को अवशोषित कर लेती है। यानी कुछ अवरक्त किरण विकिरण होता है। सो आपने सौर सूर्य का जो स्पेक्ट्रम देखा होगा उसमें बहुत सारी आ, मतलब किरणें होती हैं, अलग अलग वेवलेंथ की होती है। तो उसमें से जो अवरक्त विकिरण है उनको सौरमंडल के अंदर जो जलवाष्प, ओजोन वगैरह होते हैं वो इनको क्या करते हैं, हालांकि जो ओजोन मंडल है मुख्य रूप से समता मंडल का पार्ट है, लेकिन कुछ ओजोन थोड़ी बहुत पाई जाती होगी क्षोभ सीमा के आसपास भी, तो इनका अवशोषण कर लेते हैं। इसके अलावा क्षोभ मंडल छोटे छोटे निलंबित कण, क्षोभ मंडल के अंदर छोटे छोटे निलंबित कण होते हैं जो सौर स्पेक्ट्रम को अंतरिक्ष व पृथ्वी की सतह की ओर विकिरण या प्रकीर्ण कर देते हैं। यही आकाश के रंग के लिए उत्तरदायी है। देखो एक सिंपल सा लॉजिक बताता हूँ आपको, ये बहुत काम का है। यहाँ से क्वेश्चन आए हैं पहले पहले के एग्जाम में, यूपीएससी प्रीलिम्स में ऐसे क्वेश्चन आए हैं। जैसे ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, ये हमारी पृथ्वी है और ये हमारा क्या है, वायुमंडल है, ठीक है, ये वायुमंडल है। तो आपने देखा होगा जब हम देखते हैं कि आसमान का कलर जो होता है रंगीन दिखाई देता है, यहाँ पे रंगीन दिखाई देता होगा या नीला दिखाई देता है। आसमान का जो मुख्य कलर है, हम ऐसे आसमान की ओर देखते हैं तो कौन सा कलर दिखाई देता है, रंगीन कलर दिखाई देगा आपको देखना। और कभी आपने ये देखा होगा, कभी मतलब एक तरह से आपने ये देखा होगा सुबह शाम को, यानी जब क्षितिज पर सन होता है तो वहाँ पे हमें नारंगी और रेड कलर का दिखाई देता है। जो हम देखते हैं सुबह शाम जब अर्ली मॉर्निंग और इवनिंग में हम देखते हैं कि सूर्य जब क्षितिज पे होता है तो जो उस समय जो हमें आसमान दिखाई देता है वो कैसा दिखाई देता है, रंग बिरंगा, यानी मुख्य रूप से लाल और नारंगी कलर का दिखाई देता है। तो यहाँ से ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे आए हैं, ऐसा क्यों होता है, देखते हैं अभी ऐसा क्यों होता है। जब हम आसमान की ओर देखते हैं ना, तो आसमान की ओर ऊपर की ओर देखते हैं तो नीला कलर इसलिए दिखाई देता है कि ऊपर की ओर जो पार्टिकल है, ठीक है, ऊपर की ओर जो पार्टिकल है वो महीन पार्टिकल है, बहुत छोटे छोटे पार्टिकल है, बहुत छोटे छोटे, ठीक है, ऊंचाई के हिसाब से, क्योंकि जो ठोस पार्टिकल होंगे ना वो क्या कहाँ होंगे, धरती के पास होंगे, ठीक है। जैसे हम मान के चलते हैं सौ दो सौ मीटर, पाँच सौ मीटर या एक किलोमीटर पर मैक्सिमम मोटे पार्टिकल हो सकते हैं, ठीक है। इसका मतलब आसमान में जो छोटे पार्टिकल है ना, जब प्रकाश इनसे गुजरता है, जब छोटे पार्टिकल से प्रकाश गुजरता है तो आसमान का रंग कैसा होगा, नीला दिखाई देगा। क्यों? छोटे पार्टिकल प्रकाश को बिखरा देते हैं, प्रकीर्ण कर देते हैं उनको, इसलिए हमें आसमान का रंग नीला दिखाई देता है, ठीक है, मुख्य रूप से ऐसा बताया गया है। और सुबह शाम हम देखते हैं कि क्षितिज पर सूर्य होता है, उस समय पार्टिकल ठोस होते हैं, मोटे होते हैं, पृथ्वी की सतह के पास में होते हैं। जो प्रकाश उनसे मोटे पार्टिकल से जब छनके आएगा ना, तो कलर कैसे दिखाई देगा, स्कैटरिंग के कारण, प्रकीर्णन के कारण रंगीन कलर दिखाई देगा। ये ऐसा मतलब एनसीईआरटी में बताया गया है, ऐसा विद्वान भी बताते हैं, ठीक है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन कई बार आए हैं, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है।
ठीक है, तो सौरमंडल, अच्छा इसमें एक और चीज़ होती है कि यदि वायुमंडल में पार्टिकल नहीं होते तो फिर आसमान का रंग कैसा नजर आता, तो ब्लैक नजर आता। अंतरिक्ष जैसे हम बहिर्मंडल के बाहर जाते हैं तो आसमान का कलर ब्लैक नजर आता है बाद में, ठीक है। तो सौरमंडल छोटे निलंबित कण और स्पेक्ट्रम को अंतरिक्ष में पृथ्वी की सतह पर विकिरण करता है, यही आकाश में उसके कलर के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आकाश का कलर भी बदलता रहता है ना अलग अलग टाइम में, लेकिन मुख्य रूप से हमने एक चीज़ मान के चली कि आसमान का रंग नीला क्यों दिखाई देता है, तो उसमें पार्टिकल्स के विकिरण के कारण सूर्य के प्रकाश को बिखरा देते हैं। तो सूर्य तब सर्वाधिक कहाँ पे पाया जाएगा? अच्छा, एक चीज़ ये भी जानने वाली चीज़ है, जैसे ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, और ये जीरो डिग्री अक्षांश है, और यहाँ पे हम तीस डिग्री अक्षांश है, तीस डिग्री अक्षांश है, जहाँ पे कर्क और मकर साढ़े तेईस डिग्री है, लेकिन उपोष्ण बेल्ट को हम तीस डिग्री एवरेज लेके चलते हैं। तीस डिग्री ये हाई प्रेशर बेल्ट है, याद रखना, ये लो प्रेशर बेल्ट है और ये हाई प्रेशर बेल्ट है, आगे बेल्ट आएंगे उसमें पढ़ेंगे हम, ठीक है, पहले की एनसीईआरटी में पढ़ के आ चुके हैं। तो तीस डिग्री जो है ना, जैसे यहाँ पे सन है, तो सन का वैसे एवरेज यदि मान के चलें तो सर्वाधिक सूर्य प्रकाश आना चाहिए जीरो डिग्री के आसपास, लेकिन जीरो, जीरो डिग्री के आसपास आप जानते हो लगभग बादल रहते हैं, तो बादलों की वजह से थोड़ा सा क्या होता है, सूर्य प्रकाश उतना धरती पर नहीं आ पाता है। तो सर्वाधिक कहाँ पे आएगा, इसका मतलब, मतलब सर्वाधिक सूर्य का तापमान वैसे इस बेल्ट में आता है, जीरो से चालीस तक ऐसा कहते हैं कि सर्वाधिक तापमान आता है, लेकिन तीस डिग्री उपोष्ण जो बेल्ट है, हाई प्रेशर जोन, तीस डिग्री नॉर्थ और तीस डिग्री साउथ, यहाँ पे सर्वाधिक तापमान पृथ्वी पर रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि इस बेल्ट में ऊपर बादल नहीं होते हैं, बादल नहीं होंगे तो सूर्य का प्रकाश धरती पर ज़्यादा आएगा, ज़्यादा आएगा तो वाष्पीकरण की मात्रा बढ़ेगी। इसीलिए तो तीस बेल्ट के अंदर आपने क्या देखा, मरुस्थल देखा है। मरुस्थल क्यों है? एक तो वर्षा नहीं है, ऊपर बादल नहीं है, बारिश कहाँ से होगी, वर्षा कहाँ से होगी। दूसरा तापमान ज़्यादा है, वाष्पीकरण की दर ज़्यादा है, तो इसका मतलब शुष्क दशाएं होगी, शुष्क दशाएं होगी तो मरुस्थल को बढ़ावा देगी। इसीलिए विश्व के मरुस्थल किस बेल्ट में ज़्यादा मिलेंगे आपको? इसी बेल्ट में मिलेंगे, उपोष्ण वाले बेल्ट में। सिंपल सी बात है। तो इसके अलावा वायुमंडल का तापन और शीतलन की प्रक्रिया देखते हैं। तो वायुमंडल लघु सौर तरंगों से गर्म न होकर परावर्तित पार्थिव विकिरणों दीर्घ तरंगों से गर्म होता है, ये भी हमने समझा था। पृथ्वी की सतह के निकट वायुमंडल की परतें चालन विधि कंडक्शन द्वारा गर्म होती है। इसको समझ लो, ये बहुत ज़रूरी है कि मतलब तापमान और ऊर्जा का स्थानांतरण किस प्रकार होता है। जैसे ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, ये पृथ्वी है, और पृथ्वी के आसपास जैसे ये वायु है ना, पृथ्वी के आसपास की वायु की जो परतें होती हैं, जैसे सूर्य की जो एनर्जी पृथ्वी पर आती है, एक समय पृथ्वी जब गर्म होने लगती है, जब पृथ्वी पूरी तरह से गर्म होने लगती है, ब्लैक पिंड एक गर्म होने लगता है, तो अपनी एनर्जी पास वाली सतह या परतों की ओर ट्रांसफर करने लगता है। अब पास वाली परतें किसकी बनी है? ठोस की तो बनी नहीं है, तो ये किसकी बनी है? गैसों से बनी है या वायु की बनी है, वायुमंडल है एक तरह से हम कह सकते हैं। तो नीचे वाली जो परतें हैं ना, जो पृथ्वी के संपर्क में आती है, तो गर्म सतह के संपर्क में कोई वस्तु आती है तो आप ध्यान रखना वो सामने वाली वस्तु भी गर्म होने लगती है। तो पृथ्वी की सतह के आसपास जो वायु होगी या वायुमंडल जो है वो भी गर्म होने लगता है। वो गर्म किससे होता है? शुरुआती स्तर पर गर्म गर्म होता है चालन विधि से। याद रखना, जब हम देखते हैं कि ऊर्जा ऊर्जा स्थानांतरण कैसे होती है, जैसे कोई ठोस और ठोस यदि आपस में एनर्जी ट्रांसफ़र करें मुख्य रूप से तो चालन विधि के द्वारा होता है। लेकिन जैसे यहाँ पे भी ये होता है कि किसी ठोस के संपर्क में कोई वस्तु आती है तो वो भी चालन विधि के द्वारा ही गर्म होती है। तो पृथ्वी की सतह के लिए निकट जो वायुमंडल है वो चालन विधि से गर्म होता है, चालन विधि से गर्म हो गया। लेकिन उसके बाद में क्या होता है, जैसे प्रति जो परतें हैं वो लंबवत रूप से जब गर्म होती है तो वो कन्वेंशन से होगा, संवहन जिसको बोलते हैं, संवहन, संवहन, इसको कन्वेंशन, कन्वेंशन बोलते हैं, ठीक है। कन्वेंशन के माध्यम से ये गर्म होता है, मतलब इसमें जो आपने देखा होगा कि बादल बनते हैं, संघनन की प्रक्रिया होती है, वो सब इन घटनाओं के कारण होता है। तो लंबवत रूप से जब ऊर्जा का ट्रांसफर होने लगता है, वायुमंडल की परतें आपस में गर्म होने लगती है, तो उस, उस प्रक्रिया को बोलते हैं संवहन या कन्वेक्शन की प्रक्रिया। और जब क्षैतिज रूप से वायुमंडल के अंदर आपस में गर्म परतें, परतें गर्म होने लगती हैं, उसको क्या बोलते हैं, एडविक्शन बोलते हैं, वो भी हम देखेंगे अभी। तो पृथ्वी की सतह के निकट वायुमंडल की परतें चालन विधि कंडक्शन के द्वारा गर्म होती है। पृथ्वी से संपर्क आई वायु गर्म होकर लंबवत ऊपर उठती है और वायुमंडल में ताप का संचरण करती है, इसे संवहन या कन्वेक्शन कहते हैं। मतलब आपने देखा होगा इक्वेटर पर जब बादल बनते हैं या भूमध्य रेखा पर काफ़ी, मतलब हम जानते हैं महासागर काफ़ी है, वहाँ पर सूर्य ताप की मात्रा के कारण जब उनमें वाष्पीकरण की प्रक्रिया होती है, गर्म होकर हवाएं ऊपर उठती है, तो उसके अंदर ये संवहन की क्रिया होती है। और वहाँ पर इन्हीं घटनाओं के कारण जो बादल बनते हैं, जैसे कपासी वर्षक जो मेघ बनते हैं सागर पर, डेली टू पी एम की बारिश करते हैं, वर्षा करते हैं, डेली दोपहर के बाद बारिश होती है, जो कि अच्छी बारिश होती है, वो इसी घटनाओं के कारण होती है, ठीक है। आगे इनको और भी पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा वायु के क्षैतिज संतुलन से होने वाला ताप स्थानांतरण अभिवन एडविक्शन कहलाता है। यानी जब वायु आपस में लंबवत रूप से गर्म होने लगती है या लंबवत रूप से ताप का स्थानांतरण होता है तो उसको बोलते हैं कन्वेक्शन, और जब क्षैतिज रूप से आपस में वायु गर्म होती है तो उसको बोलते हैं एडवेक्शन यानी अभिवन। अभिवन का एक अच्छा एग्जाम्पल है लू का एग्जाम्पल है। जैसे आप जानते हो पश्चिमी भारत या राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, यहाँ पे जो मई और जून के महीने लू चलती है, लू यानी गर्म स्थानीय पवन एक, उसका कारण है उसमें क्या होता है कि उस समय मरुस्थल के अंदर टेम्परेचर वैसे भी ज़्यादा होता है, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो पृथ्वी से जो सटा हुआ वायुमंडल है वो गर्म होगा, गर्म होगा तो उसमें क्या होगा, आसपास की परतें भी क्षैतिज रूप से गर्म होने लगती है। उसकी वजह से क्या होगा, एक मतलब गर्म पवन चल जाएगी। पवन कैसे चलेगी, हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर जब पवन चलती है, गर्म हवा अपने साथ लेकर या ज़्यादा टेम्परेचर जिसका होता है तो वो पवन स्थानीय पवन लू कहलाती है। तो इसका किसका एग्जाम्पल है, ऐसा फैक्ट आ सकता है प्री में। तो वायु के क्षैतिज संचलन से होने वाला ताप स्थानांतरण अभिवन कहलाता है। एग्जाम्पल हो गया लू स्थानीय पवन, ठीक है। ये ऐसा एडविक्शन हो सकता है, ठंडी जहाँ पे पवन चलती है, बहुत सारी ऐसी पवनें होती है, स्थानीय पवन, उसमें भी हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा एक चीज़ आती है उष्मा बजट। ऐसा क्वेश्चन यूपीएससी में तो नहीं आएगा उष्मा बजट को लेकर, क्योंकि यूपीएससी में जो मेंस के अंदर जो क्वेश्चन आएंगे साफ साफ एक ही बात लिखी हुई है कि आप ट्रेंड एनालिसिस करते हो तो UPSC जो करंट की जो घटना होती है ना, करंट की घटना को स्टैटिक के साथ जोड़ता है। जैसे Geography से यदि क्वेश्चन UPSC उठाएगा तो UPSC इसको इसको नहीं पूछेगा सीधा सीधा कि पृथ्वी का उष्मा बजट क्या होता है। हाँ, पीसीएस एग्जाम में डायरेक्टली ऐसा क्वेश्चन आ जाता है कि पृथ्वी का उष्मा बजट को समझाइए, उसमें बिल्कुल फैक्चुअल और ऐसे समझाना होता है। मेंस में यहाँ UPSC में आएगा तो उसको जोड़ेगा ग्लोबल वार्मिंग से, वैश्विक तापन की घटनाओं से जोड़कर क्वेश्चन पूछेगा। ऐसा क्वेश्चन UPSC मेंस में नहीं आता है, ठीक है। तो थोड़ा सा उष्मा बजट एक बार समझ लेते हैं। सिंपल सी बात है कि हम एक एवरेज लेके चलते हैं कि जैसे सूर्य से सौ इकाई या सौ प्रतिशत सौ इकाई लेके चलते हैं कि सौ यूनिट एनर्जी सूर्य की ऊर्जा पृथ्वी पर आती है। तो ये कहते हैं कि इसमें से पैंतीस जो इकाई है ना, ये तो पहले ही ऊपर वाला जो बहिर्मंडल जैसे हमारा या पृथ्वी का जो वायुमंडल है उसके ऊपरी भाग से ही परावर्तित हो जाती है, जिसमें कहा गया है कि सत्ताईस भाग तो इसका यूनिट तो बादलों के द्वारा, दो यूनिट अन्य पृथ्वी के द्वारा, और छः इसमें क्या होता है प्रकाश स्कैटरिंग हो जाता है, यानी विकिरण या बिखर जाता है। तो इसका कोई रोल नहीं है। इसका मतलब पैंतीस भाग का तो कोई रोल ही नहीं है। जो सूर्य से जो कुल एनर्जी आ रही है उसकी पैंतीस यूनिट का तो पृथ्वी के वायुमंडल में कोई खास रोल नहीं है उसका। फिर जो पैंसठ इकाई शेष जो पैंसठ इकाई नीचे आती है उसमें से ये बोल रहा है कि चौदह इकाई वायुमंडल के द्वारा अवशोषण कर ली जाएगी। शेष जो इक्यावन बचती है, फिर इक्यावन जो बचती है ना, फिफ्टी वन प्रतिशत यूनिट, ये पृथ्वी को गर्म करती है। पृथ्वी एक समय गर्म होता है ब्लैक बॉडी की तरह, गर्म होने के बाद में पृथ्वी वापस अपनी जो एनर्जी आई थी उसको रिलीज करने लग जाएगा। जब पृथ्वी पूरी तरह से गर्म हो जाएगी तो पृथ्वी वापस इस एनर्जी को रिलीज करने लग जाएगा। तो सबसे पहले इसमें बताया गया कि जैसे इक्यावन प्रतिशत पार्ट है, इक्यावन प्रतिशत पार्ट में से डायरेक्ट सत्रह प्रतिशत कहाँ चली गई, डायरेक्ट सत्रह प्रतिशत अंतरिक्ष में लौटा दी गई है। अब इक्यावन में से सत्रह घटाएंगे तो कितना बचेगा, घटाओ इक्यावन में से सत्रह, तो ये लगभग बच रहा है आपका चौंतीस, कितना बचेगा, ठीक है चौंतीस इकाई बची है हमारी। तो चौंतीस इकाई कहाँ पे है, अभी वायुमंडल में है, ठीक है। इस चौंतीस इकाई में से ये कह रहा है कि मतलब पृथ्वी से विकिरण जो चौंतीस में से छः इकाई ये बोल रहा है कि इसको भी अवशोषण कर लिया जाएगा। इसके अलावा किसके द्वारा, कई सारी चीज़ें वायुमंडल में चीज़ें हैं उसके द्वारा अवशोषण कर लिया जाएगा। और नौ जो इकाई है ना वो सेवन की इनकी क्रियाओं के द्वारा, ये भी बादल निर्माण की इनकी क्रियाओं के द्वारा अवशोषित कर ली जाएगी और कुछ अन्य चीज़ों के द्वारा। तो चौंतीस इकाई यहाँ पर इसका वायुमंडल में रोल होता है। सत्रह इकाई हमने पहले लौटा दी थी इक्यावन में से, है ना, तो चौंतीस इकाई है। तो चौंतीस में एक चीज़ आपने देखी होगी, चौदह पहले भी वायुमंडल में थी, इसका मतलब वायुमंडल में चौंतीस प्लस चौदह अड़तालीस जो इकाइयाँ, देखो ये अड़तालीस इकाइयाँ वायुमंडल में इनका बड़ा रोल होता है। जैसे हमने कहा ना अभी ग्रीन हाउस गैसें इनका अवशोषण करती है, वायुमंडल को गर्म करने में इनका योगदान होता है। चौंतीस इकाइयाँ जो यहाँ पे हो गई, इसको वापस क्या करेगा, ये अड़तालीस वापस लौटा देगा, तो वापस एक समय बाद अंतरिक्ष में लौट जाएगी। अड़तालीस यहाँ पे लौट गई, सत्रह पहले डायरेक्ट लौट चुकी थी और पैंतीस पहले ही थी, तो इसका मतलब ये ऊष्मा बजट सौ प्रतिशत काम कर रहा है, यानी सौ इकाई जो हमने प्राप्त की थी सौ इकाई हमने वापस लौटा दी। तो इसमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात नहीं है, बहुत ही सिंपल चीज़ लिखी गई है। आपको यदि ये नहीं समझ में आया, मैंने वैसे सम, बहुत ही सिंपल भाषा में समझाया कि एक बार थोड़ा सा बता देता हूँ कि सौ इकाई है ना सूर्य से आती है, उसमें से पैंतीस जो इकाई है ना उसका कोई रोल नहीं है, ये तो बिना कोई वायुमंडल में भूमिका निभाए वापस लौट जाती है। और इसी बात को एल्बिडो बोलते हैं। एल्बिडो कभी आपने देखा ना कि इस जैसे कोई बर्फ़ है या कोई वाइट कलर की बिल्डिंग है या कोई कांच है, उसके ऊपर हम प्रकाश डालते हैं तो कितना जल्दी वापस परावर्तित किरणें हो जाती है, इसका मतलब उसका एल्बिडो ज़्यादा है। तो यही बात है कि पैंतीस जो एक यूनिट है सूर्य की एनर्जी की, उसका तो वायुमंडल में कोई रोल नहीं है, बिना रोल निभाए वो वापस लौट जाती है, इन्हीं को तो एल्बिडो बोलते हैं। ऐसा क्वेश्चन प्री में आ सकता है कि एल्बिडो क्या होता है, यही होता है एल्बिडो। तो फिर क्या होता है, पैंतीस तो कोई रोल नहीं है, पैंसठ जो आती है, पैंसठ में से क्या होती है, चौदह इकाई वायुमंडल के द्वारा अवशोषित कर ली जाती है और इक्यावन इकाई क्या होती है, पृथ्वी पर आती है। फिर देखो इक्यावन इकाई तो इसका पूरा हिसाब देंगे हम, सौ लेके आए हैं तो सौ वापस भी देंगे ना, हिसाब देंगे। तो इक्यावन में से ये कह रहा है कि सत्रह जो इकाई है, सत्रह इकाई तो डायरेक्ट पृथ्वी से अंतरिक्ष में लौट जाती है। फिर जो चौंतीस इकाई बचती है वो क्या वायुमंडल में उसका अलग अलग रोल होता है, बादलों के द्वारा, संघनन की प्रक्रियाओं में, संवहन की क्रियाओं में, कई सारी घटनाओं के होता है। तो वायुमंडल के अंदर जो चौंतीस इकाई यहाँ पे लौटते समय थी और चौदह इकाई ऑलरेडी पहले भी थी, तो चौंतीस प्लस चौदह अड़तालीस होती है, अड़तालीस फिर अंतरिक्ष में चली जाती है। तो अड़तालीस, सत्रह और पैंतीस टोटल हंड्रेड। तो ऐसे ही मतलब पृथ्वी का उष्मा बजट काम करता है। ऐसे नॉर्मल तरीके से समझाने की कोशिश की, समझ में निश्चित रूप से आया होगा। अदरवाइज आप एक बार एनसीईआरटी का चैप्टर पढ़ना बिल्कुल समझ में आएगा। और एनसीईआरटी तो वैसे भी पढ़नी है, आप ये मान के चल रहे हो कि जो मैं नोट्स पढ़ा रहा हूँ, किताब पढ़ा रहा हूँ, आपके लिए सफिशिएंट है, तो आप आपकी सबसे बड़ी भूल होगी। मैं हमेशा अपने लेक्चर में यह बात बोलता हूँ कि आपको कोई यूपीएससी में सेलेक्ट नहीं करवा सकता आपके सिवा। यदि आप अपने विचारों को परिपक्व बनाते हो, अपनी बुद्धि का सही से इस्तेमाल करते हो, डेली बेसिस पे न्यूज़पेपर पढ़ते हो, एनसीईआरटी को सही से एनालिसिस करते हो, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को सही से एनालिसिस करते हो, कोचिंग के चक्कर में ज़्यादा नहीं पढ़ते हो, ज़्यादा टाइम बर्बाद नहीं करते हो, तो आपका सिलेक्शन दूर नहीं है। हम हिंदी माध्यम के साथ में यही दिक्कत होती है कि हमें सही से सही ज्ञान नहीं मिल पाता, सही दिशा नहीं मिल पाती। इसके चक्कर में दो चार साल तो मेरी कोचिंगों में चक्कर में बर्बाद होते हैं और बाद में पता चलता है तो हमें सेल्फ स्टडी करनी पड़ती है, तभी थोड़ा सिलेक्शन लेट हो जाता है। ऐसी बात नहीं कि सिलेक्शन नहीं होते हैं, सिलेक्शन होते हैं। जैसे मेरा बार बार इंटरव्यू कॉल होता है, तो ऐसी बात नहीं कि सिलेक्शन नहीं होने के चांसेस कम है, सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, है ना। तो ये सिंपल बातें हैं। इसके अलावा यदि हम ये एक डायग्राम है, बहुत सिंपल डायग्राम है, इसमें देखना, इसमें यह बताया गया है कि कहाँ पे सर्वाधिक तापमान सूर्य का आता है। जैसे यहाँ पे सौर विकिरण की बात करें, ठीक है, सौर विकिरण और पार्थिव विकिरण यहाँ पे बताई गई है। तो सौर विकिरण की बात करें तो सर्वाधिक जो है ना यहाँ पे, मतलब ये देखो अतिरिक्त लिखा है ना, तो इसका मतलब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे चालीस, यहाँ पे एक तरह से सौर ऊर्जा की मात्रा ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा, मतलब अच्छी खासा जितना चाहिए हमें उससे ज़्यादा है, हम अतिरिक्त मतलब उष्मा या एनर्जी हमारे पास है। लेकिन जो जो इस सिंपल सा ये बात है कि सूर्य का प्रकाश सर्वाधिक कहाँ पे आता है, सौर विकिरण सर्वाधिक कहाँ पे आती है, जीरो से चालीस डिग्री की सर्वाधिक होती है, लेकिन जैसे जैसे ध्रुवों की ओर बढ़ते हैं कम चली होती जाती है, या जैसे जैसे ध्रुवों से इक्वेटर की ओर आते हैं सौर या सूर्य ताप की मात्रा बढ़ती चली जाती है। इसी प्रकार आप पार्थिव विकिरणों की बात कर सकते हो। इसमें देखो पार्थिव विकिरण का दिखाया गया है, तो पार्थिव विकिरण की यहाँ पे वही बात है, पार्थिव विकिरण भी सर्वाधिक कहाँ पे, पार्थिव विकिरण देखो आप सर्वाधिक यहाँ पे दिखाई गई है, कहाँ पे तीस डिग्री इक्वेटर पर आसपास। तो क्योंकि वहाँ पे सर्वाधिक तापमान भी आता है, तो सर्वाधिक वहाँ से लौटेगा भी, और ऊपर क्या होता है फिर बादल बादल भी कम होते हैं, तो एकदम मौसम आसमान साफ रहता है, तो सर्वाधिक पार्थिव विकिरण यहीं पे होती है वापस लौटते समय, पार्थिव विकिरण उसको बोलते हैं। बाकी ये मतलब ध्रुव के पास तो चलो कम होगी नॉर्मली, ठीक है। यहाँ पे देखो कम दिखा रखी है, मतलब इक्वेटर पर कम दिखाने के कारण ये है कि बादल अवशोषण होता होगा। कंफर्म तो यहाँ पे लिखा नहीं था एनसीईआरटी में, बाकी आप देखना कुछ हो तो। मेरे जो आइडिया लगा पा रहा हूँ यही यही है कि पार्थिव विकिरण निश्चित रूप से बादल की, अभी हमने देखा था ना कि वायुमंडल के अंदर इनका संग्रहण की गुप्त ऊष्मा चाहिए, तो जो पार्थिव विकिरण यहाँ पे कम है इक्वेटर, इसका मतलब सिम, सिंपल से बात है कि ऊपर बादल है उनका अवशोषण हो रहा है, यही निश्चित रूप से होना चाहिए। इसके अलावा ताप नियंत्रण कारक कौन से हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट मतलब चीज़ है कि कौन से ऐसे कारक है जो ताप को नियंत्रण करते हैं, इनका क्या रोल होता है, जो अक्षांश होता है जो अभी हम पढ़ के आए हैं। और इसके अलावा हमने ये भी देखा कि समुद्र तल से ऊंचाई ऊंचाई पर जाने पर क्या होता है, अभी हमने पढ़ा था ना कि तापमान कम होता चला जाता है तो ऊपर हिमालय पर बर्फ जमती है, ये कारण है। समुद्र से दूरी बढ़ने पर क्या होगा, समुद्र से दूरी बढ़ने पर महाद्वीपीय जलवायु की घटनाएं बढ़ेगी और वहाँ पे ताप अंतर और दाब का अंतर बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। जैसे सागरों के पास जो शहर आप देखना वहाँ पे न ज़्यादा गर्मी पड़ती है न ज़्यादा सर्दी पड़ती है, एक सम जलवायु रहती है। लेकिन जैसे जैसे हम सागरों से दूर चले जाते हैं वैसे वैसे क्या होता है, वो जो एक सम जलवायु है उसका प्रभाव कम होता चला जाता है, ठीक है। इसके अलावा एयर मास का परिसंचरण, एयर मास क्या होता है, एयर मास होती है एक मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं कि आगे हम पढ़ेंगे एयर मास। अभी सिंपल सा ये समझ लो कि जैसे ध्रुव से कोई मतलब वायु राशि आ रही है इक्वेटर की ओर, तो इक्वेटर वाले कहेंगे कि एक ठंडी वायु राशि आई है, और यदि इक्वेटर से कोई वायु राशि हम ध्रुव की ओर जा रही है तो ध्रुव वाले लोग कहेंगे यार ये गर्म वायु राशि है। तो वायु राशि क्या है, एक मतलब ऐसा एक फिनोमिना है कि वहाँ पे पाँच से सात दिन टाइम चाहिए एक वायु राशि को बनने के लिए, उसके अंदर ऐसी दशाएं होगी, लेकिन वो डिपेंड करता है कि किस प्लेटफॉर्म पे बन रही है, वो सागर पे बन रही है, स्थल पे बन रही है, किस अक्षांश पे बन रही है। तो सिंपल सा ये वायु राशि अभी मैंने समझाने की कोशिश यही है, बाकी आगे चैप्टर उसमें डिटेल से हम पढ़ेंगे। इसके अलावा ठंडी और गर्म जल धाराओं का बहुत बड़ा रोल होता है। ठंडी और गर्म जल धाराएँ महासागर के अंदर तापमान के वितरण को नियंत्रण में लाती है। एक तरह से गर्म जल धाराएँ ठंडे प्रदेशों की ओर जाकर तापमान का वितरण करती है और उसके कारण बहुत सारी आवश्यक दशाओं का निर्माण होता है, बर्फ पिघलती है, जीव जंतुओं के लिए भोजन की व्यवस्था होती है, सारा पारितंत्र इन पर डिपेंड करता है। इसके अलावा स्थानीय कारक भी क्या है, पर्वत, पठार, मैदान या अन्य मानव के कारक कौन से हैं, वहाँ पे किस प्रकार के जंगल है, ये सब डिपेंड करता है कि मतलब कौन से कारक हैं जो तापमान को निर्धारित करेंगे। एक इसमें छोटी सी बात तो और है कि तापमान का व्युत्क्रमण, ऐसा क्वेश्चन मेंस में एक बार पूछ लिया था दो हज़ार तेरह में के मेंस में, जब शुरुआती स्तर पर सिलेबस चेंज किया गया था दो हज़ार तेरह में कि जीएस के चार मेंस में जीएस के चार पेपर जोड़े गए थे, उस समय एक क्वेश्चन आया गया था तापमान का व्युत्क्रमण। और ताप का तापमान का व्युत्क्रमण वैसे है ना प्री में क्वेश्चन आ सकता है। इसका मतलब क्या है, तापमान का व्युत्क्रमण का क्या मतलब है, जैसे हमने पढ़ा था ना कि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं तापमान क्या होता है, कम होता चला जाता है। लेकिन घटना ऐसी बढ़ जाए कि रूल क्या कहता है कि जैसे जैसे हम ऊपर जाएं तापमान कम होगा, है ना, तापमान कम होगा, लेकिन ऊपर नीचे तो तापमान क्या है, एक तरह से हम कहेंगे जैसे जैसे इसका मतलब क्या है कि ऊपर तापमान बढ़ जाए तो उसको बोलेंगे तापमान का व्युत्क्रमण। और ऐसी घटनाएं कभी-कभी हमारी पृथ्वी पर होने लगती है, उसकी वजह से कई दशाएं काम करती है बाद में। कि रूल क्या कहता है कि जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे तापमान कम होगा, लेकिन तापमान ज़्यादा हो जाए तो क्या होगा, कम नहीं होकर ज़्यादा हो जाए तो वो तापमान का व्युत्क्रमण कहलाता है। जैसे कि सामान्य दशाएं ऊंचाई पर तापमान का घटना, जबकि विशेष दशा में क्या होता है, तापमान बढ़ने की घटना को तापमान का व्युत्क्रमण कहते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे ये शामिल भी किया है क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से एक बार क्वेश्चन आ गया था मेंस में, 2013 की मेंस के एग्जाम में देखना, डायरेक्ट क्वेश्चन यहीं से पूछा गया था कि तापमान व्युत्क्रमण की घटना क्या है और इसका मतलब क्या, मतलब मानव के लिए उपयोग या क्या इसका बड़ा रोल होता है। तो इसमें लिखा है कि सामान्यतः तापमान ऊंचाई के साथ घटता है, जिसे तापमान की हास सामान्य ह्रास दर या सकारात्मक ह्रास दर बोलते हैं। पर कई बार स्थिति बदल जाती है और सामान्य ह्रास दर उलट जाती है। एक तो कहाँ पे होती है, समताप मंडल के अंदर जब ओजोन आती है तो तापमान बढ़ने लगता है, ठीक है, एक तो वहाँ पे घटना करती है। प्राकृतिक रूप से आप बता सकते हो कि समताप मंडल में ओजोन की उपस्थिति के कारण ऐसी घटनाएं होती है, इसे तापमान का व्युत्क्रमण कहते हैं। अक्सर व्युत्क्रमण बहुत थोड़े समय के लिए होता है, ये काफ़ी सामान्य घटना है। सर्दियों की मेघविहीन लंबी रातें, मतलब सर्दियों में क्या होगी, आसमान में बादल नहीं है, लंबी रातें हैं, शांत वायु है, व्युत्क्रमण के लिए आदर्श दशाएं हैं। दिन में क्या होता है, प्राप्त उष्मा रात के समय विकृत कर दी जाती है और सुबह तक भूपृष्ठ पर अपने ऊपर की हवा से अधिक ठंडी हो जाती है। देखो सिंपल सा इस लॉजिक समझना कि ये कह रहा है कि जब मेघविहीन रातें होगी और तो ऊपर बादल नहीं है तो विकिरण ह्रास से क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा मतलब विकिरण ह्रास होगा और पृथ्वी क्या होगी जाएगी, ठंडी हो जाएगी। ठंडी होगी तो इसके आसपास की वायु की परतें भी क्या होगी, ठंडी होगी, जबकि इससे ऊपर वाली वायु परतें थोड़ी सी गर्म मिलेगी। तो होगी ना, रूल क्या कहता है कि जो जो ऊपर जाएंगे तापमान कम होना चाहिए, जबकि यहाँ पे तो तापमान इसकी तुलना में ज़्यादा है ऊपर वाली परत में। ये परत एक और परत दो की बात करें तो परत एक का तापमान मतलब क्या है, कम है किसकी तुलना में, दो परत की तुलना में, जबकि रूल क्या कहता है ऊपर जाएंगे तो ज़्यादा मतलब ठंडी होती चली जाएगी, ये उलट जाती है स्थिति। तो इसका मतलब ये हो गया ना कि सुबह पृष्ठ ऊपर की अधिक ठंडी हो जाती है। ध्रुवीय क्षेत्रों में वर्ष भर तापमान व्युत्क्रमण की घटना सामान्य घटना है। भूपृष्ठीय व्युत्क्रमण वायुमंडल के निचले स्तर पर स्थिरता को बढ़ावा देता है। धुआं और धूलकण व्युत्क्रमण स्तर से नीचे एकत्रित होकर चारों ओर फैल जाते हैं। ऐसा दिल्ली में होता है। दिल्ली में सर्दियों में ताप व्युत्क्रमण के कारण कई सारी घटनाएं होती हैं, तो वायुमंडल का निम्न स्तर बढ़ जाता है। इससे सर्दियों में सुबह के समय घने कोहरे की रचना सामान्य घटना है। देखो ये जो दिल्ली में घने कोहरे की घटना है, ये तापमान व्युत्क्रमण की घटनाओं के कारण है। क्यों? क्योंकि जैसे ये पृथ्वी है, पृथ्वी बहुत ठंडी हो जाती है तो इसके आसपास की वायु भी बहुत ठंडी हो जाएगी, तो संघनन की प्रक्रिया नीचे होने लग जाएगी, जबकि ऊपरी वायु में क्या होगा, तापमान ज़्यादा है, तो जो घना कोहरा है वो नीचे मतलब धुएं को और इनको एक तरह से जैसा कहते हैं ना दिल्ली में एक वायु मतलब ब्लैक क्या बोलते हैं चैम्बर बना लेता है, ठीक है। इससे सर्दियों में सुबह के समय घने कोहरे की रचना सामान्य घटना है। ये व्युत्क्रमण कुछ ही घंटों तक रहता है, सूर्य के ऊपर चढ़ने और पृथ्वी के गर्म होने के साथ ही समाप्त हो जाता है। पहाड़ी व पर्वतीय क्षेत्रों में वायु अफवाह के कारण व्युत्क्रमण की उत्पत्ति होती है। पहाड़ी और पर्वतों पर रात में ठंडी हवा गुरुत्वाकर्षण बल के प्रभाव में भारी और घनी होने के कारण लगभग जल की तरह कार्य करती है और ढाल के साथ ऊपर से नीचे उतरती रहती है। घाटी की तली में गर्म हवा के नीचे एकत्रित हो जाती है, इसे वायु अफवाह कहते हैं। ये पाले से पौधों की रक्षा करते हैं। इसीलिए तो देखो ना घाटियों के जो होते हैं मतलब एक तरह से घाटी में जो उनके ढाल होते हैं वहाँ पर ऐसी मतलब फसलें या बागवानी मतलब पौधे उगाए जाते हैं जो कि कहीं ना कहीं इनसे रक्षा होती है। तो इनका रोल भी है। देखो यहाँ पे कृषि के अंदर रोल है, जबकि ऊपर हम दिल्ली का एग्जाम्पल लिया वहाँ नेगेटिव है मानव हेल्थ के लिए, तो इनका पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों रोल होते हैं। तो इस प्रकार ये चैप्टर यहीं समाप्त होता है। आगे ऐसे ही चैप्टर हम लगातार लाते रहेंगे, बहुत अच्छे तरीके से इनको पढ़ते रहेंगे। आपकी जिम्मेदारी है इनको लगातार सब्सक्राइब चैनल को करना है, लेसन को लाइक और शेयर करते रहना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहो। बहुत बहुत धन्यवाद।